अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो आपको इसकी बिल्कुल भी नहीं करना है। वन लाइनर क्वेश्चन है, प्रश्न पढ़ते ही आपको आंसर का पता चलने वाला है। सभी प्रश्न ले लिए गए हैं परिवार एवं मित्र से संबंधित, तो आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, वीडियो को पूरा देखना है। और यदि वीडियो अच्छा लगे तो आपको लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को subscribe कर लेना है। और यदि आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे ऐप्स या फिर टेलीग्राम के माध्यम से इसकी पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है हमारा पर्यावरण अध्ययन से संबंधित। परिवार शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? तो याद रखिएगा ये लेटिन भाषा के फेमुलस शब्द से हुई है परिवार शब्द की उत्पत्ति। परिवार कितने प्रकार के होती है? यदि साधारण प्रश्न पूछें कि परिवार कितने प्रकार के होते हैं तो आपको राइट आंसर लगा के आना है दो। दो प्रकार के होते हैं, एक तो होता है एकल परिवार और दूसरा होता है संयुक्त परिवार। याद रखिएगा यदि डायरेक्टली पूछे कि परिवार कितने प्रकार के होते हैं तो दो ही प्रकार के होते हैं, एकल परिवार और संयुक्त परिवार। चलिए दूसरा प्रश्न है परिवार की विशेषताएं। यहाँ पर देखिए जितनी भी इंपॉर्टेंट विशेषताएं परिवार की वो सभी ली है, तो यहाँ पर आपको सभी को याद कर लेना है। सामाजिक संरचना में केंद्रीय स्थिति, सदस्यों का उत्तरदायित्व, भावात्मक आधार, परिवार एक स्थायी और अस्थायी संस्था है, सार्वभौमिकता, सीमित आकार, रचनात्मक प्रभाव, सामाजिक नियंत्रण, वंश नाम की एक व्यवस्था, विवाह एवं यौन संबंध, प्रजनन और आर्थिक बंधन, ये सभी परिवार की विशेषता है। तो इन सभी बारह विशेषताओं को आपको याद कर लेना है, काफी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर देखिए विशेषता की बात हो गई, अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। एकल परिवार से तात्पर्य। यहाँ पर देखिए एकल परिवार से आपको तात्पर्य बताना है क्या होता है। तो यहाँ पर जिस परिवार में माता पिता एवं उनके अविवाहित बच्चे रहते हैं उसे हम क्या कहते हैं? एकल परिवार कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, एकल परिवार जिस परिवार में सिर्फ माता पिता एवं उनके अविवाहित जहां पर बच्चे होते हैं उसे क्या कहते हैं? एकल परिवार कहते हैं। तो आपको ध्यान में रखना है। चलिए अगला प्रश्न है संयुक्त परिवार से तात्पर्य। देखिए अभी हमने जाना कि एकल परिवार किसे कहते हैं। शुरू में हमने जाना कि परिवार दो प्रकार के होते हैं, एक तो एकल परिवार होता है और एक संयुक्त परिवार होता है। फिर हमने जाना कि एकल परिवार किसे कहा जाता है, जिसमें माता पिता और अविवाहित बच्चे होते हैं उसे एकल परिवार कहा जाता है। अब आपको यहाँ पर संयुक्त परिवार के बारे में जानकारी लेना है कि संयुक्त परिवार से क्या तात्पर्य है, किसे कहते हैं। तो जिस परिवार में दादा दादी भी रहते हैं, चाचा चाची भी रहते हैं, ताऊ ताई, बुआ, माता पिता और बच्चे रहते हैं, इसे क्या कहते हैं? इसे हम संयुक्त परिवार की श्रेणी में लेते हैं। तो यहाँ पर संयुक्त परिवार आपको समझ में आ गया होगा किसे कहते हैं। तो यहाँ पर छठे प्रश्न की ओर बढ़ेंगे हम। छठा प्रश्न है, यहाँ किसने कहा है कि भारत में परिवार का अर्थ संयुक्त परिवार है? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये के एम कपाड़िया द्वारा कहा गया है कि भारत में परिवार का अर्थ संयुक्त परिवार है। संयुक्त परिवार को भारत की आदि परंपरा किसने कहा है? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कहा है मैक्स मूलर ने कहा है संयुक्त परिवार को भारत की आदि परंपरा। चलिए अगला प्रश्न है, किसके अनुसार परिवार को संक्षेप में एक सामाजिक समूह के रूप में परिभाषित किया जाता है जिसके सदस्य रक्त के आधार पर एक दूसरे से जुड़े रहते हैं? तो ये विल्स तथा हाइजर के द्वारा कहा गया कथन है। चलिए नवा प्रश्न है, किसके अनुसार परिवार एक समूह है जो यौन संबंधों पर आधारित होता है, इसका आकार छोटा होता है और बच्चों के जन्म एवं पालन पोषण की व्यवस्था करता है? तो ये किसके अनुसार, किसके द्वारा कहा गया है? तो ये मेकाइवर पेज के अनुसार कहा गया है कि परिवार एक समूह है जो यौन संबंधों पर आधारित होता है, इसका आकार छोटा होता है और बच्चों के जन्म एवं पालन पोषण की व्यवस्था करता है। चलिए दसवां प्रश्न है, गोद लिया हुआ बच्चा किस परिवार का सदस्य माना जाता है? काफी इंपोर्टेंट है, तो याद रखिएगा ये गोद लिए हुए परिवार का सदस्य माना जाता है, गोद लिया हुआ बच्चा। हिंदू परंपरागत विश्वास के अनुसार विवाह क्या है? यहां पर देखिए हिंदू परंपरागत विश्वास के अनुसार पूछे कि विवाह क्या है तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? संस्कार होगा। चलिए बारहवां प्रश्न है, किस प्रकार की परिवार विश्व के सभी समाजों में पाए जाते? प्रश्न एक बार फिर दोहरा देता हूं, किस प्रकार के परिवार विश्व के सभी समाजों में पाए जाते हैं? तो ये पाए जाते हैं नाभिक या फिर एकांकी परिवार। नाभिक या फिर जो एकांकी परिवार होता है, यह परिवार विश्व के सभी समाजों में पाया जाता है। जो संयुक्त परिवार है वो कम ही समाजों में पाया जाता है। तो यहाँ पर तेरहवां प्रश्न है कि किसके अनुसार माता-पिता और उनके बच्चों के बीच पाए जाने वाले संबंधों की व्यवस्था को परिवार कहते हैं? तो ये किसके अनुसार या फिर किसके द्वारा कहा गया? तो ये क्लेयर के द्वारा कहा गया है कि माता-पिता और उनके बच्चों के जो बीच पाए जाने वाले संबंधों की व्यवस्था को ही परिवार कहते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, किसके अनुसार परिवार पति पत्नी एवं बच्चों से मिलकर बना एक सामाजिक संगठन है? काफी इंपोर्टेंट कथन है, तो याद रखिएगा ये इलियट तथा मेरिल के द्वारा कहा गया है कि परिवार पति पत्नी एवं बच्चों से मिलकर बना एक सामाजिक संगठन है। भारत में लड़के व लड़कियों की विवाह योग्य न्यूनतम आयु क्या है? देखिए प्रश्नों को आपको ध्यान से पढ़ना है। जहां तक मुझे लगता है सभी को पता होगा कि लड़के और लड़कियों की जो आयु होती है वो 21 वर्ष व 18 वर्ष होती, लेकिन आपको यहाँ पर ध्यान से पढ़ना है कि पहले क्या दे रखा है, लड़के दे रखा है या फिर लड़कियां दे रखा है। प्रश्न में यहाँ पर आपको 21 से 18 वर्ष या फिर 18 से 21 वर्ष भी दिया होगा, तो आप कंफ्यूजन नहीं होना है। सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है कि यहाँ पर शुरू में क्या दे रखा है। लड़के दे रखा है तो शुरू में 21 आएगा और सेकंड नंबर पर लड़कियां दिया हुआ तो 18 वर्ष आएगा, तो ये 21 वर्ष व 18 वर्ष राइट आंसर होगा। चलिए काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है अगला, दहेज रोधक अधिनियम बना था। जो दहेज रोधक अधिनियम है ये कब बना था? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये 1961 में बना था। काफी इंपोर्टेंट है, याद कर लीजिएगा इस प्रश्न को।
सत्रहवां प्रश्न है कि प्राथमिक समाजीकरण है, यहाँ पर प्राथमिक समाजीकरण के बारे में बताना है क्या है ये। शुरुआती आयु में परिवार एवं मित्रों से सीखना है प्राथमिक समाजीकरण। पारिवारिक संबंधों को मजबूत किया जा सकता है, तो ये आपसी मतभेदों को दूर करके किया जा सकता है पारिवारिक संबंधों को मजबूत। चलिए अगला प्रश्न है, किसके अनुसार परिवार एक ग्रस्त समूह है जिसमें माता पिता और उनकी संतान साथ साथ रहते हैं? तो ये लूसी मेयर के अनुसार या फिर लूसी मेयर ने कहा है कि परिवार एक ग्रस्त समूह है जिसमें माता पिता और उनकी संतान साथ साथ रहते हैं। चलिए बीसवां प्रश्न है, किसके अनुसार भारत में परिवार का अर्थ संयुक्त परिवार से है? तो ये कर्वे, कर्वे के अनुसार या फिर कर्वे द्वारा कहा गया है कि भारत में परिवार का जो अर्थ होता है वो क्या होता है? संयुक्त परिवार होता है जिसमें दादा दादी और जो सभी परिवार के सदस्य होते हैं वो सम्मिलित होते हैं किसमें? संयुक्त परिवार में। चलिए अगला प्रश्न है इक्कीसवां, निम्न में से एकल परिवार का एक गुण। देखिए एक ही गुण पूछा गया है एकल परिवार का, तो यहाँ पर एक गुण हम बता सकते हैं कि व्यक्तित्व के विकास का अवसर होता है एकल परिवार का जो गुण होता है। परिवार की परिकल्पना के पीछे आधारभूत तथ्य, यहाँ पर देखिए परिवार की परिकल्पना के पीछे आधारभूत तथ्य के बारे में पूछा गया है, तो राइट आंसर मानव का समाजीकरण प्राणी होना होगा। चलिए अगला प्रश्न है, संयुक्त परिवारों में आश्रित व्यक्तियों की देखभाल में कोई परेशानी नहीं होती। आश्रित में शामिल है, यहाँ पर देखिए संयुक्त परिवार में सभी होते हैं जिसमें वृद्ध भी होते हैं, अस्वस्थ व्यक्ति भी होते हैं और बच्चे भी होते हैं। इनकी जो देखभाल होती है इसमें कोई परेशानी नहीं होती किसमें? संयुक्त परिवार में। और ये सभी संयुक्त परिवार के सदस्य हैं, ये आश्रितों में शामिल होते हैं, वृद्ध, अस्वस्थ व्यक्ति और बच्चे। चौबीसवां प्रश्न है, छोटे बच्चों के समाजीकरण में खेलों द्वारा जो लाभ मिलता है वह क्या है? तो वह बालक सामाजिक प्रत्याशों के अनुकूल समायोजन सीख लेता है। यहाँ छोटे बच्चों में समाजीकरण में खेलों द्वारा जो लाभ मिलता है वह होता है। चलिए पच्चीसवां प्रश्न है, किसके अनुसार इन्होंने परिवार को प्राथमिक समूह माना है? यहाँ पर देखिए किसके अनुसार पूछा गया है कि इन्होंने परिवार को प्राथमिक समूह माना है और इसे मानव प्रकृति की नर्सरी या फिर पोषिका कहा है। काफी इंपोर्टेंट है, तो ये सी एच कूले द्वारा कहा गया है या फिर इनके अनुसार परिवार को प्राथमिक इन्होंने समूह माना है और इन्हें इसे मानव प्रकृति की नर्सरी या फिर पोषिका कहा है। किसने? सी एच कूले ने। चलिए छब्बीसवां प्रश्न है, किसके अनुसार परिवार व्यक्तियों का एक ऐसा समूह है जो विवाह, रक्त या दत्तक बंधनों में संगठित है, जिसमें एक सामान्य संस्कृति का सृजन एवं पोषण कर पति पत्नी, माता पिता, पुत्र पुत्री अंतर्निहित क्रियाएं करते हुए एक साधारण दृष्टि की रचना करते हैं। ये किसके अनुसार, किसके द्वारा कहा गया? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बर्गेस एवं लाक के द्वारा कहा गया है। तो यहाँ पर बर्गेस एवं लाक राइट आंसर होगा।
चलिए सत्ताईसवां प्रश्न है, सामाजिक जीवन का क्या आधार है? यहाँ पर देखिए सामाजिक जीवन का आधार पूछा गया है, तो ये अनुशासन, सहयोग, सहिष्णुता होगा सामाजिक जीवन का आधार। अट्ठाईसवां प्रश्न है कि किसी परिवार को दर्शाया जाता है, तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा ये पारिवारिक वृक्ष से दर्शाया जाता है किसी परिवार को, काफी इंपोर्टेंट है। किसके अनुसार परिवार उन व्यक्तियों का समूह है जो एक ही छत के नीचे रहते हैं तथा जो रक्त संबंधी सूत्रों से संबंध रहते हैं और स्थान हित व पारंपरिक कृतज्ञता के आधार पर एक होने की भावना रखते हैं, तो ये मजुमदार के अनुसार कहा गया कथन है। समरक्त संबंध का उदाहरण किस प्रकार के परिवार में परिलक्षित होता है? तो ये एकल और संयुक्त दोनों ही प्रकार के जो परिवार होते हैं उसमें समरक्त संबंध का उदाहरण होता है, परिलक्षित होता है। तो याद रखिएगा एकल और संयुक्त में होता है। जिस विवाह में उच्च जाति की स्त्री निम्न जाति के पुरुष से विवाह करती है उसको क्या कहते हैं? प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है। जिस विवाह में उच्च जाति की स्त्री निम्न जाति के पुरुष से विवाह करती है उसको क्या कहते हैं? तो उसके प्रतिलोम विवाह कहते हैं। क्या कहते हैं उस विवाह को? प्रतिलोम विवाह कहते हैं। चलिए, बच्चे को समाजीकरण का पहला पाठ कहाँ से प्राप्त होता है? काफी इंपोर्टेंट है। तो यहाँ पर देखिए समाजीकरण का पहला पाठ पूछा गया है, तो ये हमेशा परिवार से ही प्राप्त होता है। किसने कहा है या फिर किसके अनुसार परिवार एक सामाजिक समूह है जिसकी विशेषता सामान्य निवास, आर्थिक सहयोग एवं प्रजनन है। इसमें वयस्क पुरुष और स्त्री जिनमें से कम से कम दो के मध्य समाज द्वारा वैध यौन संबंध होते हैं और एक या अधिक बच्चे स्वयं या दत्तक बच्चे सम्मिलित करते हैं, या किसके अनुसार कहा गया है? तो ये जॉर्ज पीटर और मुर्डा के अनुसार कहा गया कथन है। अगला प्रश्न है, सामाजिक जीवन की प्रथम पाठशाला की संज्ञा निम्न में से किसने दी? यहाँ पर देखिए जीवन की, सामाजिक जीवन की प्रथम पाठशाला की संज्ञा के बारे में पूछा गया है कि ये किसके द्वारा दी गई, तो ये परिवार के द्वारा ही दी गई है सामाजिक जीवन की प्रथम पाठशाला की संज्ञा। जो अभी हमने जानकारी आपको दी थी थोड़ी देर पहले ही, उसी को प्रश्न को थोड़ा सा घुमा दिया गया है और पूछा है आंसर क्या होगा, तो आपका राइट आंसर परिवार ही होगा। चलिए, जिस परिवार में दादा दादी, चाचा चाची, ताऊ ताई, बुआ, माँ बाप और बच्चे रहते हैं उसे क्या कहते हैं? तो उसके बारे में हम शुरू में ही बता चुके हैं, उसे संयुक्त परिवार कहते हैं। जिस परिवार में दादा दादी भी रहते हैं, चाचा चाची भी रहते हैं, ताऊ ताई भी रहते हैं, बुआ, माँ बाप और बच्चे रहते हैं, उसे संयुक्त परिवार कहा जाता है। चलिए, एकल परिवार के अधिक प्रचलित होने का क्या कारण है? जो भी प्रेजेंट में, वर्तमान में जो प्रचलित होने वाला परिवार है वो एकल ही परिवार है, तो इसका कारण क्या है? तो इसका कारण है जनसंख्या, महंगाई और कलह की संभावना कम होती है एकल परिवार में, तो ये प्रचलित होने का कारण है एकल परिवार का। जिस परिवार में एक पुरुष की एक, एक से अधिक पत्नी हो वह परिवार क्या कहलाता? देखिए प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है। जिस परिवार में एक पुरुष की एक से अधिक पत्नी हो वह परिवार क्या कहलाता है? तो वो बहुविवाह परिवार कहलाता है। कौन सा परिवार कहलाएगा? बहुविवाह परिवार कहलाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, परिवार निर्माण का दायित्व होता है, तो ये पति पत्नी का होता है। परिवार निर्माण का दायित्व दोनों ही करते हैं, पति भी और पत्नी भी, याद रखिएगा। संयुक्त परिवारों में कार्यकुशलता को किसके द्वारा बनाया जाता है? तो ये कार्य विभाजन द्वारा बनाया जाता है। संयुक्त परिवार में कार्यकुशलता का जो काम होता है उसमें उसका विभाजन किया जाता है, कौन सा कार्य किसको करना है, तो ये संयुक्त परिवार में कार्यकुशलता को कार्य विभाजन द्वारा ही बनाया जाता है। तो यहाँ पर कार्य विभाजन हमारा राइट आंसर होगा। चलिए देखिए यहाँ पर जो भी परिवार है, जितने भी परिवार है, किस आधार पर पूछे गए हैं, सभी को यहाँ पर लिया गया है वन बाय वन, तो आपको ध्यान देना है। यहाँ पर देखिए संख्या के आधार पर पूछे कि परिवार कितने प्रकार के होते हैं, तो याद रखिएगा ये तीन प्रकार के होते हैं। किसके आधार पर? संख्या के आधार पर। कौन कौन से? एकांकी परिवार, संयुक्त परिवार और विस्तृत परिवार। तीन प्रकार के परिवार होते हैं संख्या के आधार पर। ये आपको ध्यान रखना है किसके आधार पर पूछा गया है। संख्या के आधार पर पूछे तो तीन प्रकार के होते हैं, कौन कौन से, जिसके बारे में आपको बता चुका हूं। चलिए अगला प्रश्न है, माता पिता और अभिभावकों की देखरेख करने के लिए संतानों को कौन सा कानून बाध्य करता है? काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप सभी को पता होना चाहिए। ये माता पिता एवं वरिष्ठ नागरिक देखरेख एवं कल्याण विधेयक 2007 जो कानून है ये बाध्य करता है माता पिता और अभिभावकों की देखरेख करने के लिए संतानों को। तो याद रखिएगा, वैसे तो आपको इसकी आवश्यकता नहीं पड़ती है, लेकिन यदि प्रश्न एग्जाम में आए तो आपको पता होना चाहिए। चलिए एकांकी परिवार बनने के कारण, देखिए एकांकी परिवार बनने के कारण मैंने आपको बताए थे, और भी कारण में सात कारण यहाँ पर बताने वाला हूँ जो कि काफी इंपॉर्टेंट हैं। जनसंख्या वृद्धि, सामाजिक बदलाव, अर्थ की प्रधानता, रोजगार और व्यवसाय के लिए प्रवजन, ग्रामों से नगरों की ओर जनसंख्या पलायन, स्वतंत्र रहने की इच्छा और पाश्चात्य पाश्चात्य संस्कृति का प्रभाव, ये सभी एकांकी परिवार बनने के कारण है। तो इन सातों कारणों को आपको याद कर लेना है। यहाँ पर अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अभी हमने एकल परिवार के कारण जाने, अब यहाँ पर संयुक्त परिवार के प्रमुख लक्षण के बारे में आपको बताना है। तो यहाँ पर कुल नौ लक्षण लिए हैं, जिसमें संयुक्त समिति है, साझा निवास स्थान है, सहकारी संगठन है, पारस्परिक अधिकार एवं दायित्व है, सदस्यों में एक निश्चित संस्करण है, तुलनात्मक स्थायित्व है, साझा धर्म है, उत्पादक इकाई है और विशाल आकार है। ये संयुक्त परिवार के प्रमुख लक्षण हैं जो काफी इंपॉर्टेंट है। इन सभी लक्षणों को एक बार पढ़ लेना है। तो यहाँ पर अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। यहाँ पर देखिए संयुक्त परिवार के गुण। यहाँ पर देखिए अब आपको कारण आपको पता चल गया है, अब गुण के बारे में भी आपको जानकारी होना चाहिए कि संयुक्त परिवार के गुण कौन कौन से हैं। आर्थिक उन्नति को निश्चित करती है समाजवाद, सामाजिक गुण बचत भूखंड को रोकता है, विश्राम के लिए अवसर प्रदान करता है, श्रम विभाजन और सामाजिक बीमा, ये सभी संयुक्त परिवार के गुण हैं जो कि काफी इंपोर्टेंट हैं। तो यहाँ पर अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। संयुक्त परिवार के दोष। देखिए सबसे पहले हमने संयुक्त परिवार के कारण जाने, फिर गुण जाने। अब आपको दोष के बारे में भी जानकारी होना चाहिए। निकम्मों का घर, व्यक्तित्व के विकास में बाधक, मुकदमे बाजी को प्रोत्साहन, झगड़ों को उत्पन्न करती है, एकांत का भाव, अनियंत्रित प्रजनन, कुशलता एवं गतिशीलता में बाधक, स्त्रियों की दुर्दशा के लिए उत्तरदायी और सामाजिक समस्याओं को प्रोत्साहन। ये सभी संयुक्त परिवार के दोष है जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, आपको सभी को एक बार पढ़ लेना है। तो यहाँ पर अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। संयुक्त परिवार को संपत्ति के अधिकार की दृष्टि से कितने भागों में बांटा? देखिए संख्या की दृष्टि से मैंने आपको बताया था तीन भाग होते हैं, एकांकी, संयुक्त और विस्तृत। ये तीन प्रकार मैंने आपको बताए थे। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि किसके आधार पर पूछा गया, संख्या के आधार पर पूछा तो दो है, और संयुक्त परिवार को संपत्ति के अधिकार की दृष्टि से कितने भागों में बांटा गया है या फिर कितने प्रकार है, तो ये दो भागों में बांटा है। कितने भागों में? दो। कौन सा है? एक तो मिताक्षरा का नियम है और दूसरा है दाय भाग का नियम, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। दोनों के बारे में एग्जाम में पूछा जाता है, आगे हम इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो यहाँ पर देखिए सैंतालीसवां प्रश्न है, मिताक्षरा नियम के प्रवर्तक कौन है? ये संयुक्त परिवार को संपत्ति के अधिकार की दृष्टि से जो भागों में बांटा गया है वो दो है मिताक्षरा का नियम, और यहीं पर पूछा गया है कि मिताक्षरा नियम के प्रवर्तक कौन है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं विज्ञानेश्वर है, जो कि काफी इंपोर्टेंट है, तो याद रखिएगा एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। मातृ सत्तात्मक परिवार कहाँ पाए जाते हैं? यहाँ पर देखिए पूछा गया है जो मातृ सत्तात्मक परिवार होता है वो कहाँ पर पाया जाता है, तो यह भारत में असम की खासी और गारो जनजातियों में पाया जाता है मातृ सत्तात्मक परिवार, जिसमें माता जो मुखिया होती है उसे मातृ सत्तात्मक परिवार कहते हैं, और जिसमें पिता मुखिया होता है उसे पितृ सत्तात्मक परिवार कहते हैं। इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। देखिए यहाँ पर पूछे अधिकार या फिर उत्तराधिकार, जैसे कि मैंने आपको बताया जो उत्तराधिकार कौन है, यदि माता है तो उसे मातृ सत्तात्मक परिवार कहेंगे, और यदि पिता है उत्तराधिकार वहां पर तो उसे पितृ सत्तात्मक परिवार कहेंगे। तो यहाँ पर अधिकार या फिर उत्तराधिकार के आधार पर परिवार को कितने भागों में बांटा है, तो ये दो भागों में बांटा है, पितृसत्तात्मक और मातृसत्तात्मक। जिसमें माता प्रमुख है वो मातृसत्तात्मक होता है, और जिसमें पिता प्रमुख है वो पितृसत्तात्मक परिवार कहा जाता है या फिर उसे कहते हैं। चलिए यहाँ पर आपको और अच्छे से समझ में आएगा। ऐसा परिवार जिसकी सत्ता या फिर पूरा अधिकार वरिष्ठ पुरुष पिता के हाथों में हो, कौन सा परिवार कहलाता है, जिसके बारे में अभी बता चुका हूं मैं आपको। पितृसत्तात्मक परिवार होता है जिसमें पूरा जो अधिकार होता है वो पिता के हाथों में होता है, उसे पितृसत्तात्मक कहते हैं, और जिसमें माता के हाथों में होता है उसे मातृसत्तात्मक परिवार कहा जाता है। देखिए यहाँ पर यह प्रश्न पूछा जा चुका है कि ऐसा परिवार जिसकी सत्ता या फिर पूरे अधिकार वरिष्ठ महिला माता के हाथों में हो, कौन सा परिवार कहलाता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मातृसत्तात्मक परिवार है, जिसके बारे में आपको बता चुका हूं। किसने परिवार का प्रारंभिक रूप मातृसत्तात्मक माना है, काफी इंपॉर्टेंट है, तो ये माना है ब्रिफाल्ट व बेचाफेन ने माना है परिवार का प्रारंभिक रूप मातृसत्तात्मक को। तो याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। यहाँ पर अगला प्रश्न है हमारा कि वहां प्रणाली कौन सी है जिसमें पुरुष स्त्री पर अपनी प्रधानता दिखाता है तो उसे उत्पीड़ित और शोषित करता है। तो ये पितृसत्तात्मक प्रणाली होती, काफी इंपोर्टेंट है, प्रश्न को ध्यान से पढ़िएगा। वहां प्रणाली कौन सी जिसमें पुरुष स्त्री पर अपनी प्रधानता दिखाता है तो उसे उत्पीड़ित, उत्पीड़ित और शोषित करता है, तो वो पितृसत्तात्मक प्रणाली होगी। चलिए, पितृसत्तात्मक सिद्धांत का प्रतिपादित किसने किया, काफी इंपोर्टेंट है। पितृसत्तात्मक सिद्धांत का प्रतिपादित हेनरी मेन ने किया था। किसने किया था? हेनरी मेन ने, याद रखिएगा, काफी इंपोर्टेंट है। तो यहाँ पर अगला प्रश्न है, किसके अनुसार परिवार का आदिम स्वरूप मातृसत्तात्मक था? यहाँ पर देखिए प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है, एक प्रश्न और गया था, मिलता जुलता है लेकिन यहाँ पर आंसर अलग है। किसके अनुसार परिवार का आदिम स्वरूप मातृसत्तात्मक था? तो ये टाइलम के अनुसार। किसके अनुसार? टाइलर, सॉरी टाइलर लिखा हुआ है, टाइलर के अनुसार परिवार का आदिम स्वरूप मातृसत्तात्मक था। तो याद रखिएगा, काफी इंपोर्टेंट है। निवास के आधार पर परिवार को कितने भागों में बांटा गया है? यहाँ पर आपको देखना है किसके आधार पर पूछा गया है, उसके अनुसार ही आपको आंसर देना है। देखिए निवास के आधार पर पूछा गया है कि परिवार को कितने भागों में बांटा है, तो याद रखिएगा छह भागों में बांटा गया है। कितने भागों में? छह। अब छह भाग कौन कौन से आप देख सकते हैं, पितृस्थानीय परिवार, मातृस्थानीय परिवार, नवस्थानीय परिवार, मातृ पितृस्थानीय परिवार, मामा या फिर मातुल स्थानीय परिवार और उभय या फिर द्विस्थानीय परिवार। ये छह भागों में बांटा है निवास के आधार पर। तो आपको ध्यान यहीं पर देना है कि किसके आधार पर पूछा गया है, उसी के आधार पर आपको आंसर देना है। तो यहाँ पर अगला प्रश्न है, देखिए अभी हमने जाना निवास के आधार पर परिवार को छह भागों में बांटा है। अब यहाँ पर देखिए वंश के आधार पर परिवार को कितने भागों में बांटा है, तो ये चार भागों में बांटा। मैंने आपको बताया यहाँ पर आधार को ही आपको ध्यान रखना है किसके आधार पर पूछा गया है। यहाँ पर वंश के आधार पर पूछा गया है तो चार भागों में बांटा है परिवार को, पितृवंशी परिवार, मातृवंशी परिवार, उभयवादी परिवार और द्विनामी परिवार। याद रखिएगा ये चार भागों में बांटा है परिवार को वंश के आधार पर। कौन से आधार पर बांटा है इसका आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है, विवाह के आधार पर परिवार को मुख्यतः कितने भागों में बांटा गया? यहाँ पर आधारित ध्यान देना है आपको। तो विवाह के आधार पर परिवार के बारे में पूछे तो ये दो भागों में बांटा है। कितने भागों में? दो भागों में, एक विवाह या फिर एक पत्निक परिवार और बहुविवाही परिवार, ये दो भागों में बांटा है विवाह के आधार पर। चलिए अगला प्रश्न है, लिंटन के अनुसार परिवार कितने प्रकार के होते हैं? देखिए लिंटन के अनुसार पूछे या फिर ऐसा पूछे कि परिवार कितने प्रकार के होते हैं तो दो ही प्रकार के होते हैं, लेकिन लिंटन के अनुसार जो दो प्रकार होते हैं वो समरक्त परिवार होता है एक प्रकार और दूसरा होता है विवाह संबंधी परिवार। यदि प्रश्न में पूछे कि परिवार कितने प्रकार के होते हैं तो होते हैं तो दो प्रकार के, लेकिन कौन कौन से होते हैं? एक तो एकल परिवार होता है और दूसरा संयुक्त परिवार होता है। इस बात का आपको ध्यान रखना है। चलिए, परिवार का मनोवैज्ञानिक वातावरण बालक की मानसिक क्षमताओं को दृढ़ करने के लिए कब तक परमा आवश्यक है? काफी इंपोर्टेंट है, तो याद रखिएगा ये पांच पांच से छह वर्षों तक परमा आवश्यक है परिवार का मनोवैज्ञानिक वातावरण बालक की मानसिक क्षमताओं को दृढ़ करने के लिए। तो याद रखिएगा ये पांच से छह वर्ष हमारा राइट आंसर होगा। चलिए अगला प्रश्न है, एक ही रक्त से संबंध रखने वाले व्यक्तियों के समूह को कौन सा परिवार कहते हैं? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं उसे समरक्त परिवार कहते हैं। परिवार की उत्पत्ति के उद्विकासी सिद्धांत का समर्थक है तो ये फ्रेजर है, याद रखिएगा, काफी इंपोर्टेंट प्रश्न है। उत्तराधिकार का वह नियम जिसमें सदस्य जन्म से ही पारिवारिक संपत्ति का अधिकारी बन जाता है वह होता है तो वह मिताक्षरा होता है, याद रखिएगा, काफी इंपोर्टेंट है, एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। परिवार की उत्पत्ति के एक विवाहित सिद्धांत के प्रतिपादक प्रतिपादक कौन है? तो याद रखिएगा परिवार की उत्पत्ति के जो एक विवाहित सिद्धांत के प्रतिपादक है वो कौन है? स्पेंसर है, काफी इंपोर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। विद्यालय को बचपन का घर किसने कहा है? तो ये मॉन्टेसरी द्वारा कहा गया है विद्यालय को बचपन का घर। परिवार शिक्षा का सर्वोत्तम स्थान और बालक का प्रथम विद्यालय है, यहाँ किसने कहा है? तो याद रखिएगा यह पेस्टालॉजी द्वारा कहा गया है कि परिवार शिक्षा का सर्वोत्तम स्थान है और बालक का प्रथम विद्यालय है, यहाँ पेस्टालॉजी द्वारा कहा गया। परंपरागत हिंदू परिवार का स्वरूप किस प्रकार का था? तो यहाँ पर देख सकते हैं, देखिए परंपरागत हिंदू परिवार का स्वरूप पूछा जाए तो ये किस प्रकार का था? संयुक्त परिवार का था, काफी इंपोर्टेंट है, याद रखिएगा। जिस परिवार में व्यक्ति जन्म लेता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे जन्म का परिवार कहता है, कहते हैं, जिस परिवार में व्यक्ति जन्म लेता है। परिवार की उत्पत्ति के विकासवादी सिद्धांत के समर्थक थे तो ये वेस्टरमार्क और लुइस मार्गन, ये परिवार की उत्पत्ति के उद्विकासी सिद्धांत के समर्थक थे। एक पत्नी के एक से अधिक पति वाला परिवार क्या कहलाता है? तो ये बहुपति परिवार कहलाता है। एक पति के एक से अधिक पति वाला परिवार बहुपति परिवार कहलाता है। चलिए, समाज में बालक का सम्मान उसकी किस परंपरा के आधार पर होता है? तो ये होता है पारिवारिक। याद रखिएगा, समाज में बालक का सम्मान उसकी पारिवारिक परंपरा के आधार पर होता है। यदि आप चाहते हैं कि बालक सुंदर वस्तुओं की प्रशंसा और निर्माण करें तो उसके चारों ओर सुंदर वस्तुएं प्रस्तुत कीजिए। यहाँ कथन किसका है? तो याद रखिएगा, काफी इंपोर्टेंट कथन है, ये प्लेटो का कथन है कि बालक सुंदर वस्तुओं की प्रशंसा और निर्माण करे। यदि आप ऐसा चाहते हैं तो उसके चारों ओर सुंदर वस्तुएं प्रस्तुत कीजिए। यहाँ कथन प्लेटो द्वारा कहा गया है। चलिए, बालक नागरिकता का प्रथम पाठ माता के चुंबन और पिता के संरक्षण के बीच सीखता है। यहाँ कथन किसका है? एग्जाम में पूछा गया है। तो ये मेजिनी का कथन है या फिर मेजिनी द्वारा कहा गया है कि बालक नागरिकता का प्रथम पाठ माता के चुंबन और पिता के संरक्षण के बीच सीखता है। चलिए, सामूहिक प्रतिनिधान या चेतना के आधार पर व्यक्ति और समाज के बारे में किस विद्वान ने सिद्धांत प्रतिपादित किया है? तो ये दुर्खिम द्वारा किया गया है। याद रखिएगा, काफी इंपोर्टेंट है। किसने कहा मनुष्य स्वभाव व आवश्यकता से एक सामाजिक प्राणी है? तो ये अरस्तु के द्वारा कहा गया कि मनुष्य स्वभाव व आवश्यकता से एक सामाजिक प्राणी है।